नमस्कार मैं आसी स्पाठक आप सभी का श्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षपलस में जैसा कि UPSI का लेटेस्ट जो होने वाला है वो DBPST होने वाला है आपका जब भी हो जाया है जो हमने एक एकस्पेक्टेड डेट आपको बताई है जो उमीद की जा सकती है कि almost 15 तक आपको नोटिस मिल जाएगा और लास्ट जरवरे तक आपकी DBPST हो सकती है तो उसके सिलसले में कि आपको DBPST में क्या-क्या documents चाहिए अगर आपके document में कोई गलतियां है तो उसको आप कैसे सही कर सकते हो क्योंकि अब तो समय है कि आप university से फिर से नई मार्सीट ले सकते हो चाहिए बोर्ड से नहीं मार्सीट बनवा सकते हो क्योंकि वह लंबा प्रोसेस है और उसमें क्या होता है कि आपकी जो original copy है मार्सीट की चाहिए जिसमें भी आपको दिक्कत हो वो रख ली जाती है फिर duplicate उसकी बर्रा कि री जाती हो और मुस्ट मन मन्त का टाइम लग जाता है तो कभी भी कुछ भी हो सकता है तो इस बात को जरूर ध्यार रखिएगा कि इन्वर्सीटी जाके चाहे यूपी बोर्ड चाहे सीविसी से आप जिससे भी पढ़े हो 10-12 वहाँ पर जाने के बाद आप लोग पहले पूछ लिजिएगा कि कब तक आ सकता है या और जिन्वर कॉपी जबा हो रही कि नहीं हो रही है तो आज हम बात करेंगे कि डॉकुमेंट्स क्या क्या आपक आपकी होनी चाहिए और 10-12 के मार्सीट के एकॉर्ड ही आप फॉर्म में अपना नाम अपने पिताजी का नाम और मदर्स नेम भरते हैं तो उसमें आपके जो नेम है चाहे फादर नेम चाहे जो भी है वह एज़िए जो अप्लिकेशन फॉर्म में बरें वही होना चाहिए अगर कोई गलती है मालों 10 में अलग नाम है 12 में अलग हो गया है कुछ भी जैसे किसी में स्पेस हो जाता है रविंद्र कुमार एक में हो गया चाहे एक कुमार ही हट गया तो यह सीजों को ध्यान रखे उसके लिए आप एफिडेविट बनवा सकते हैं चीक है उसके लिए आप यहां पर बोड जाके अभी तुरंट उसे सही कराने की कोशिस ना करें क्योंकि आपके पास समय कम बचे हुए है तो उसके लिए एफिडेविट लग जाएगा उसमें और जो खासकर जो गर्ल्स हैं फीमेल हैं उनमें क्या होता है कि आपका नाम के आगे कुमारी लगा मुआला होता है तो उसके लिए परसान होते हैं अपको परिशान नहीं होना है तूसकेशो की बड़न स्धार होना होना चाहिए सर्टिफिकेट होना जिसे हम संत करतें 2009 के बाद वो हट गया था, खास कर 10th में, 12th में आता था, तो mark seat और certificate दोनों होना चाहिए, graduation अगर आपने yearly मतलब year wise किया है, ठीके तो प्रते एक year का, 3 साल का, वो आपके पास mark seat होना चाहिए, साथ ही साथ, अगर semester wise है आपका university, तो semester wise आपके पास mark seat होना चाहिए, अगर इसमे कोई issue है, चाहे नाम में, चाहे DOB में, चाहे father name, चाहे mother name, जो high school से difference create कर रहा है, तो आप affidavit लगवाएंगे, एक ही affidavit बनवाईएगा, जिस जिस में गलतियां होंगी, वो आपे mention कर दीजेगा, ठीक है, उसके बाद से degree, आपने graduation final कर लिया, तो आपके पास original degree होनी चाह है, जिसे हम certificate भी बोलते है, suppose करो कुछ university यां क्या होती है, degree बाद में देती है, दो-तीन साल बाद देती है, अगर आपको degree नहीं मिली है, और कुछ की होती है, जल्दी देती है, वो university to university depend करता है, तो अगर आपको degree नहीं मिली है, तो आप provisional degree निकलवा सकते हो अपनी university से, यह तुरंत बन जाता है, ठीके, तो ऐसा मत करना कि नहीं मेरे पास degree भी नहीं है, provisional degree भी नहीं है, कोई एक लेके जाओ, अगर original degree नहीं प्रोविजनल लेके जाओ, ठीके, मार्सीट तो आपका होना ही चाहिए, वो ध्यान रखिएगा, अगली बात, application form, application form भी आपका होना प्रिंट आउट आपके पास है, तो बेटर है, अगर नहीं है, आप भूल गए, प्रिंट आउट नहीं किये, सेव नहीं किये हो, तो कोई इसू नहीं है, compulsory नहीं है, यह ध्यान रखना, यह आपको compulsory नहीं है, application form, अगर है, तो लेते जाना, चौथी बात, कि जो आधार pen card driving license, मतलब फर्म भरते समय, जो आपना पहचान पत्र आप लगाए होंगे, चाहिए वह अधार card लगाए हो, चाहिए pen card लगाए हो, driving license लगाए हो, कुछ भी अगर आप लगाए हैं, तो उसे आपको क्या करना है, लेके जाना है, ठीक है, जो भी लेके जाना, कोई जरूरी न और photocopy भी, मतलब इन सभी document जितना मैंने लिखा है, इन सब के दो-दो photocopy आपको करानी है, नेक्स्ट है, domicile certificate, domicile certificate निवास प्रमाट पत्र, आपका होना चाहिए, नया हो तो और अच्छा है, इसके बारे में कहीं भी notification में जिक्र नहीं किया गया है, कि पुराना चलेगा होना जरूरी है, इसके पुराना है, तो कोई issue नहीं है, क्योंकि कई mention नहीं है, new है, तो और बेटर है, अच्छा है आपके लिए, उसके बाद से कास certificate की बात कर लेते हैं, general के लिए कोई कास certificate नहीं चाहिए, OBC के लिए चाहिए, तो OBC का कास certificate जो होगा, वो 1 April 2020, इस बात को सपोज करिए, 20 March 2020 का है, तो वो valid नहीं माना जाएगा, चाहिए वो central का हो, चाहिए आपका state का हो, यह ध्यान रखिएगा, कि OBC कास certificate आपका तभी valid होगा, जब 1 April 2020 से 34 2021 के बीच में बना होगा, same as it is EWS certificate के साथ भी है, अगर इसमें कोई भी नाम आपका गलत है, तो उससे को कोई issue नहीं है, कि आपका जो father name, चाय mother name में कोई दिक्कत आ गई है, कास certificate में, तो कोई issue नहीं, आप एफिडेविट बर्मा के उससे सही करा सकते हैं, EWS certificate में भी आपका यही date होना चाहिए, 1 April 2020 से लेकर, form के last date के बीच में ही बना होना चाहिए, ठीक है, SCST certificate अगर इस कास से विलॉंग कर रहे हैं, तो इसके लिए कोई specified date नहीं दिया है, यह पुराना भी चल सकता है, नया है, तो और अच्छा है आपके लिए, ठीक है, उसके बाद से अगर आप किसी सरकारी सेवा में हैं, किसी जॉब में हैं, गॉर्मेंट जॉब में हैं, तो वहाँ से आपको एक एक सर्विसमेन है, कहीं सर्विस कर चुके हैं, ठीक है, तो वहाँ से आपको एक प्रमार पत्र मिलता है, आपके कमांडेंट के द्वारा और 37 संग्राम से नानी से आप बिलॉंग करते हैं, तो वह भी प्रमार पत्र होता है, तो उसको आपको लेके जाना होगा, लास्ट मे लिजिएगा कि इस मार्क सिट में ये गलती है, इसमें ये गलती है, तो कोई इसू आपको नहीं क्रियेट होगा, बाद में आप उसे सही करा लिजाएगा, कि बाकी आगे कभी आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत ना हो, बाकी फॉर्म भारते समय जो आपने फोटू यूज किया, उसी का दस जो है कॉपी आप ले ली जिएगा, और इस इतने भी मैंने डॉकुमेंट बता हैं, जो आप पर एप्लिकेबल होगा, अब जैसे EWS वालक के साथ एक चीज और जरूरी है, कि आपकी इकम साटिफिकेट भी होना चाहिए, क्या होना चाहिए, इकम साटिफि साटिफिकेट वालों के लिए, इकम साटिफिकेट भी जरूरी है, और जो EWS का साटिफिकेट है, वो भी जरूरी है, ठीक है, तो इतने जो डॉकुमेंट्स हैं, आपके टोटल मैंने 10-12, ये अफिडेविट छोड़ दो, ये तुमान लो, आपको लेके जाना ही है, जहां गलती होंगी, जो भी गलतियां है, आपके साटिफिकेट में है, आपके मार्क सीट में, चाहे ग्रेजुएसन हुआ, चाहे टेंथ हुआ, चाहे ट्वेल्थ हुआ, ठीक है, चाहे आपके जो फॉर्म आपने फिल किया, उसमें कोई गलती हो गई है, नाम लिखने में, अपन उन्सेütfen से जाओ उन से आप इसे क्या कर सकते हो आपको डोकुमेट लेके जाना है साथ-साथ original copy भी लेके जाने ही हर चीज की जिसकी photocopy होगी वो जमा हो जाएगा बाकि original आपके पास रहेगा वो verify करेंगे ठीक है अगर आपके पास इनमें से कोई preference है मतलब आपने ये कुछ certificate कर रखा है तो आपको job में preference मिलेगा मतलब अगर same as it number पे आप आते हो दो candidate तो उसमें देखा जाएगा कि आपने NCCB certificate किया है या O label किया है या SENA में 2 वर्स तक कारे किया है तो इसके भीहाब पे आपका selection हो जाएगा बाकि अगर कोई नहीं किया है तो उसको बाहर कर दिया जाएगा अगर एक marks का मतलब same marks पे कोई candidate आता है तो इसका preference दिया जाएगा उसे post में तो ये एक पूरा detail document का है कि क्या क्या document आपको जरूरी है लेके जाना मैंने application form पे लगा दिया है कि ये compulsory नहीं है ये ध्यान रखना इस पो compulsory नहीं है आप इसे ले जा भी सकते हो अगर नहीं print लिये हो नहीं save किये हो तो कोई issue नहीं है as it is ठीक है बाकी जो भी आपकी गलतियां मैं बार-बार यही दोर आ रहा हूँ चाहे आपके नाम में हो चाहे father name में हो चाहे mother's name में हो चाहे form में कोई form भरते समय तुर्टी हो गई हो तो वो उसके लिए आप एफिडेबिट 10 रुपे की नोट्री लगा के बनवाईएगा कोई issue आपके सामने नहीं आएगा ठीक है तो यह आपके documents related होगे आप इसका जो है एक तरह से screenshot ले सकते हो कि क्या क्या जरूरी है आपको लिए तो वो चीज़े यहाँ पर मैंने लिख दिया है बाकी आपको कोई भी issue आ रही है अगर documents related तो आप इस वीडियो के description box में जो है link दी गई है वहाँ से आप telegram group join कर लेजिए और हमसे personally concert कर सकते हैं नंबर दिया हुआ है वहाँ से concert कर सकते हैं और भी कोई problem है तो वीडियो के comment में आप अपनी problem हमें बता सकते हैं तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ आप सभी का बहुत दोट धन्यवाद